कई बार बहुत पूजा पाठ के बाद भी आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं होती है तो आप परेशान हो जाते हैं, आखिर क्यों? तो कुछ नियम है, इसका पालन ज़रूर करना चाहिए। पूजा करते समय अपने सर को ढक कर रखें। दूसरी बात, दोनों हाथों से छूकर भगवान को प्रणाम करें। और तीसरी बात, आप कभी भी दिए से दिया को मत जलाएँ, ऐसा शास्त्रों में साफ तौर पर मना है। और हमेशा दिया को जलाने के लिए माचिस या मोमबत्ती का प्रयोग करें। भगवान श्री हरि की पूजा में शुद्ध घी का ही दीपक जलाना चाहिए, तेल का दीपक तो भूल कर भी ना जलाएं। ये खास नियम है। लेकिन पूजा के बाद क्या करें? देखिए, जब आप पूजा करते हैं, फूल पुष्प वगैरह सब कुछ अर्पित करने के बाद आप एक काम तो करते होंगे कि दीपक जलाते हैं, सब जगह आरती दिखाते हैं, लेकिन सब करने के बाद मोर का पंखा से हवा जरूर करना चाहिए ताकि नकारात्मक ऊर्जाएं दूर हो जाए और घर में सुकून और सुख का छाँव आए। सिंपल सी चीज़ है, लेकिन पूजा करने के बाद हर कोई आरती ले और प्रसाद जरूर ग्रहण करें, क्योंकि प्रसाद जब तक आप नहीं खाते तब तक आपका पूजा, यहाँ तक कि ये भी शास्त्र कहता है पूजा करने के बाद आप किसी से बात करते हैं तो उसका पुण्य भी उसको चला जाता है, सामने वाले को जिससे आप बात कर रहे हैं। इसलिए प्रसाद खाने के बाद ही किसी से बात करें। धन्यवाद।